हंड्रेड परसेंट शुद्ध जाफराबादी बफेलो सेल के लिए अवेलेबल है। टॉप क्लास के ब्रीड करेक्टरों के अंदर दोनों सेकंड टाइम में बच्चा देने वाली है। हैवी मिल्क कैपेसिटी के अंदर है, यानी दोनों ने अपने पिछले ब्यांत में फर्स्ट लैक्टेशन में 17 से 18 लीटर के बीच पर डे का मिल्क निकाला हुआ है। तो इस बार इनसे उम्मीद है कि भैंसें 19 से 20 लीटर के बीच पर डे की मिल्क क्षमता रखेगी। तो वीडियो के अंदर भैंसों की पूरी डिटेल, प्राइस और ऑनर के कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे, तो अंत तक वीडियो ज़रूर देखें। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं surbhi dairy farm और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जिन भाइयों ने अभी तक किसी कारणवश अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो भाई आज पहली बार अपने चैनल के माध्यम से वीडियो देख पा रहे हैं, वो प्लीज़ अपने चैनल surbhi dairy farm को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को सिलेक्ट करें ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके और आप अपने लिए एक अच्छे पशु का जायज़ कीमत पर सिलेक्शन कर सके। ये जो स्क्रीन पर आप दो टॉप क्लास के बेहतरीन ब्रीड करेक्टरों वाली जाफराबादी बफेलो देख पा रहे हैं, दोनों की दोनों सेल के लिए उपलब्ध है और दोनों हैवी मिल्क कैपेसिटी की बफेलो है। तो ये आज की बफेलो विपुल जी ने सेल के लिए उपलब्ध करवाई है। विपुल जी का फार्म जिला बोटाद राज्य गुजरात के अंदर स्थित है। तो आप देख पा रहे हैं हैवी बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर full height length big body है, ज़बरदस्त क्वालिटी है, बेहतरीन ब्रीड करेक्टरों की। तो अपनी ब्रीड के टॉप क्लास के करेक्टर इनमें मौजूद, बड़े बड़े सरों की बनावट, नीचे से ऊपर की तरफ उठे हुए राउंड शेप के, वो भी छोटे सुंदर सो क्वालिटी के सींग, बेहतरीन ब्रीड करेक्टर। और बात करें इनकी मिल्क क्षमता की, तो भाई साहब ने बताया कि पहले ब्यांत के अंदर इस जोटी ने 18 लीटर पर डे का मिल्क निकाला है। तो इस बार इससे उम्मीद की जाती है कि झोटी 20 लीटर और 20 लीटर से भी प्लस पर डे का मिल्क निकाल सकती है। आप झोटी के ब्रीड करेक्टर देखिए और बॉडी स्ट्रक्चर देखिए, जबरदस्त क्वालिटी का, मजबूत और ऊंचा पीठ पुट्ठा, ऊपर से खाट के माफिक चौड़ाई लिए हुए, बहुत ही शानदार फुल हैवी बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर है। और अगर आपको इन दोनों झोटियों की अधिक जानकारी चाहिए तो विपुल जी के कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर दे दिए गए, उन नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं। अगर आप झोटियाँ खरीदते हैं तो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी। और हाँ, अगर आप अपने खुद के स्तर पर ट्रांसपोर्ट उपलब्ध करवा लेते हैं तो भी आपको झोटियाँ सेल के लिए उपलब्ध करवाई जाएगी। बहुत ही शानदार क्वालिटी की, गिर के जंगलों की, प्योर हंड्रेड परसेंट शुद्धतम जाफराबादी नस्ल की, जो कि इंडिया की टॉप मोस्ट मिल्क कैपेसिटी वाली नस्लों में से एक है। तो अधिक जानकारी के लिए विपुल जी से उनके कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करें, फार्म पर विजिट करके देख परख कर जोटियों को खरीदें। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। फिर मिलते हैं, नमस्कार।